हाय ऑल मैं Starseed 999 फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे एंड पॉजिटिव होंगे, साथ ही साथ पॉजिटिव अफर्मेशंस भी आप लोग देते रहोगे। तो कहीं ना कहीं आज हम september की रीडिंग करने वाले हैं। जी हाँ, september आपके लिए क्या लेकर आया है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। मंथली रीडिंग रहेगी एंड september कहीं ना कहीं नौ को दिखाता है गाइस, ओके। नौ मतलब रहता है मार्स की एनर्जी, ठीक है। मार्स मतलब हो गया एडवेंचर हो गया, आपका पैशन हो गया, हो गया लव हो गया, मैरिज हो गया, ठीक है, जो कि आपके रूट चक्रा से जुड़ा हुआ है गाइस, ठीक है, जो कि september month दिखाता है, नौ नंबर दिखाता है। एंड इसी के तहत हम देखने वाले हैं कि september आपके लिए क्या लेकर आया है, ठीक है। सो यहाँ पर पाइल्स के तौर पर मैंने सीधे आपकी डेट ऑफ बर्थ रखे हैं एंड जिनको डेट ऑफ बर्थ नहीं पता है मैं आपके लिए कुछ कार्ड्स लेने वाली हूँ, ठीक है। जिनको नहीं पता है उनके लिए रहेगा, ठीक है। सो पाइल नंबर वन के लिए रहेगा ये वाला एंड पाइल नंबर टू के लिए रहेगा ये वाला। ओके, सो रिवील करती हूँ। ओके, पाइल नंबर वन के लिए कार्ड रहेगा ये मदर मैरी का कार्ड है, ओके, दिखा देती हूँ। तो जिनको बर्थ डेट्स नहीं पता है, इधर आप डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से रीडिंग चेकआउट करिए पाइल नंबर वन, या फिर आप कार्ड के हिसाब से रीडिंग को चेकआउट करिए। पाइल नंबर वन के लिए पिक कार्ड रहेगा Mother Mary and pile number two के लिए कार्ड रहेगा, रिवील करते हैं, वो है या एलमोरिया, ठीक है, एलमोरिया। तो ये कार्ड है, ठीक है। तो चलिए तो चलिए गाइस देखते हैं, पाइल नंबर वन से शुरुआत करते हैं कि september month आपके लिए क्या लेकर आया है। Let's begin. Hello my pile one people. So अगर आपने डेट ऑफ बर्थ ये वाले चूज करे हैं गाइस, ठीक है, जो आता है दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस और तीस, और अगर आपने मदर मैरी का कार्ड पिक कार्ड के तौर पे चूज किया है या सिलेक्ट किया है, सो ये Pile 1 है and welcome on your reading, ठीक है। सो आज की जो रीडिंग रहेगी कहीं ना कहीं september month के लिए रहेगी। सितंबर आपके लिए क्या लेकर आया है हम वो विस्तार से देखेंगे। मैंने इंट्रोडक्शन में बताया है september ये नौ को दिखाता है, नौ नंबर को दिखाता है, नौ मतलब रहता है मार्स की एनर्जी, ठीक है। सो कहीं ना कहीं पाइल नंबर वन ना मुझे आपके लिए ऐसी ही एनर्जी फील हो रही है गाइज कि आप अपने life को ना आ, हो सकता है कंप्लीट करना चाहते हो, ठीक है, या फिर किसी पार्टनर का इंतज़ार कर रहे हो, सोलमेट का इंतज़ार कर रहे हो, एक हैप्पी फैमिली आप लोग चाहते हो, बच्चा चाहते हो, सक्सेस चाहते हो, ओके ना। पाइल नंबर वन मुझे आपकी ना ऐसी ख्वाहिश दिख रही है, दिल की आपकी कोई ख्वाहिश है कि जहाँ पर ना आपकी पूरी life जो है, आपकी पूरी ज़िंदगी जो है, या फिर पूरी फैमिली जो है ये कंप्लीट हो जाए इस तरीके से पाइल नंबर वन की कोई विश हो सकती है, ठीक है। ये मुझे एनर्जी के तौर पर मैसेजेस मिले हैं एंड दैट्स व्हाई मैं बता रही हूँ। हालाँकि हम देखते हैं पाइल वन कि september month आपके लिए क्या लेकर आया है पाइल वन, ठीक है। Let's begin, let's begin guys, ठीक है। यस, तो मैं यहाँ पर रख देती हूँ एंड मैं कार्ड्स निकाल लेती हूँ आपके लिए पाइल नंबर वन कि september month आपके लिए क्या लेकर आया है for pile number one people. Okay, pile number one के लिए क्या लेकर आया है September month universe. Okay, so first energy आपके लिए निकलती है मैजिशियन की एनर्जी निकलती है। वाह, देखिए पहली एनर्जी है कि मैजिशियन है, तो हो सकता है आप लोग जेमिनाई राशि के हो। नाइन ऑफ सोर्ड्स है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद है एज ऑफ सोर्ड्स है, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस आप लोग रहोगे strongly pile number one. And यहाँ पर है टावर की एनर्जी है। ओके, वन मोर लेती हूँ क्लैरिफाई करने के लिए, फाइव ऑफ कप्स है। ओके, हम्म, और थोड़े से कार्ड्स लेती हूँ गाइस, फिर मैं विस्तार से आपको बताती हूँ कि september month आपके लिए क्या लेकर आया है। ओके, बॉटम में देखते हैं क्या निकला है आपके लिए। For pile number one you have here, देखिए स्टार की एनर्जी है, ठीक है। इतने मुश्किलात के बाद पाइल नंबर वन फाइनली मुझे दिख रहा है कि बहुत पॉजिटिव चीज़ें आपके जीवन में होने वाली है september month में। लेकिन हो सकता है कि आप लोग ना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हो, या फिर आप लोग ना अपने ही life में इतने टूट चुके हो, बिखर चुके हो कि जहाँ पर ना आप लोग आ, सोच नहीं रहे हो कि ये चीज़ें आएँगी। ओके, कुछ व्यूअर्स की एनर्जी हो सकती है एंड इसी के तहत आ, है कि september month में आपकी जो एनर्जी वापस रेसिप्रोकेट हो जाए या फिर वापस जो आप सोच रहे हो ना वही आप लोग अट्रैक्ट करोगे, ऐसा मुझे दिख रहा है पाइल नंबर वन। तो आपको यहाँ पर पॉजिटिव सोचना है गाइस, ठीक है। पॉजिटिव है आपके लिए, मैं बताऊँगी आपके लिए पॉजिटिव है गाइस। ओके, यहाँ से भी, यहाँ से भी कुछ मैसेजेस लेते हैं for pile number one people. September में आपके लिए क्या है, september month, september month आपके लिए क्या लेकर आया है pile number one people. You have your rest and rejuvenation. जाहिर है ये मैसेज तो आना ही था क्योंकि यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है पाइल नंबर वन, ठीक है। उसके बाद है अप्रिशिएशन की एनर्जी है। ओके, एंड वन मोर लेते हैं यहाँ पर, you, you have your woman holding a heart, ठीक है। एंड बॉटम में देखते हैं यहाँ पर है इट्स ऑल टाइड अप। जाहिर है गाइस मैंने जो कहा ना आपको, pile number one people September month आपके लिए क्या लेकर आया है। पहली चीज मुझे दिख रही है गाइस, या मैंने राशि आपको ऑलरेडी बताया है, ठीक है, जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस एरीज राशि यहाँ पर बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, मेष राशि, जेमिनाई राशि एंड कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो, ठीक है। कुछ व्यूअर्स यहाँ पर एक्वेरियस भी हो, रहेंगे, ठीक है, जरूरी नहीं क्योंकि general reading है गाइस, ये आपकी पर्सनल या प्राइवेट रीडिंग नहीं है, ठीक है। Pile number one September month कहीं ना कहीं ना आपके life में बहुत सारी चीज़ें लेकर आ रहा है कि जिसको आप मैनिफेस्ट कर रहे हो गाइस, ठीक है, दिल से मांग रहे हो। मैंने कहा था साइकिक लेवल पर कि कुछ चीज़ें आप ऐसे मांग रहे हो कि जहाँ पर आपकी life जो है कंप्लीट हो जाए, ये आपकी विश है पाइल वन। एंड यही विश मुझे september में आता हुआ दिख रहा है कि जहाँ पर आपके जो टेंशन है ना वो दूर हटेंगे, ठीक है, टेंशन हटेंगे, आपकी रातों की नींद जो है अभी जो उड़ चुकी है या फिर जा चुकी है, कहीं ना कहीं आप ना देखोगे कि आपके life में सुकून आ रहा है, पीस आ रहा है, क्योंकि ना यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स के बाद एस ऑफ एस ऑफ सोर्ड्स है गाइस, ओके। मतलब ना आप अपने life को रेजुनेट करने वाले हो, आपकी life अभी रेजुनेट होने वाली है september month में कि जहाँ पर अभी आप परेशान हो, जहाँ पर आप क्लैरिटी चाहते हो, जहाँ पर आप जहाँ पर आप आंसर्स चाहते हो, सवालों के जवाब चाहते हो, ये september month आपको देगा पाइल नंबर वन पीपल, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं ना पाइल नंबर वन मुझे दिख रहा है कि आपको ना कुछ साइंस भी मिलेंगे यूनिवर्स की तरफ से, ठीक है। आपके life के जो मसले रहेंगे, प्रॉब्लम्स रहेंगे, चाहे वो आपके मनी के चलते हैं, बिजनेस के चलते हैं, जॉब के चलते हैं, जिस भी मामले के लिए रहेगा पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी ये डेट ऑफ बर्थ को चूज किया है गाइस, आपके life में जो भी मसले हैं कहीं ना कहीं september month में आप देखोगे कि आपकी life में क्लैरिटी आ रही है, कम्युनिकेशन आ रहा है, आप बहुत सारे लोगों से जुड़ने वाले हो, ठीक है। आ, कुछ चीज़ें आपके life में ना पुनः से शुरुआत होगी पाइल नंबर वन, ठीक है। मतलब ना अगर मैं कहूँ कि नो डाउट जुलाई तक या फिर अगस्त तक, मैंने जुलाई कहा तो जुलाई तक भी हो सकता है, जुलाई अगस्त तक कुछ चीज़ें आपके life में ऐसे हुई थी कि वो कहीं ना कहीं टूट चुकी थी, बिखर चुकी थी, ठीक है। एंड कहीं ना कहीं आप उम्मीद नहीं करोगे कि ये चीज़ें आएंगी, लेकिन september month में आप देखोगे कि आपकी life जो है वापस रेजोनेट होने वाली है, वापस पुनः से शुरुआत होने वाली, एक फाउंडेशन क्रिएट होगा पाइल नंबर वन, ठीक है। आपकी ज़िंदगी का एक फाउंडेशन क्रिएट होगा कि जहाँ पर आपको कदम रखना है, कदम रखना है, क्योंकि टावर के बाद यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है। मैंने कहा था कि कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं पाइल वन की कि आपको उम्मीद नहीं है कि यार क्या ये रीडिंग ऐसे ही कहते हैं, कुछ आता तो नहीं है, लेकिन लेकिन अगर आप दिल से बिलीव करते हो ना पाइल वन, डेफिनेटली september month ही क्या हर महीने में आपके लिए पॉजिटिव ही आता रहेगा, ठीक है। बट यही है कि बिलीफ सिस्टम कम रहता है, हम बार बार पास्ट के एनर्जी में जाते हैं, हम आने वाली चीज़ों को नहीं देखते हैं, फ्यूचर के बारे में नहीं देखते हैं, फ्यूचर की पॉजिटिविटी की तरफ नहीं देखते हैं, ठीक है। तो पाइल नंबर वन आपको यही कहा जा रहा है कि september month आपके लिए लिटरली काफ़ी सारी चीज़ें नए से शुरुआत करने वाला है या फिर नए डोर्स आपके लिए ओपन होने वाले हैं जो कि अचानक रहेंगे आपके लिए, लेकिन आपकी एनर्जी ऐसी नहीं है कि उसको आप देख पाओ, उसको आप देख पाओ या फिर संभाल पाओ।
तो आपको देखना है, इन अपॉर्चुनिटीज को देखना है, इन सिचुएशंस को देखना है, इस पर्सन को देखना है, ठीक है, क्योंकि क्लैरिटी आपकी तरफ आने वाली है यहाँ पर, ठीक है। चीजें आपके लिए क्लियर हो जाएगी september month में। अगर ये चीजें अधूरी थी, अधूरी है अब तक, अगस्त तक अधूरी है, तो september में आप देखोगे कि ये सारी चीजें ना फाउंडेशन के तौर पर ना बिल्डअप होने लगेंगी september month में। लेकिन इसके लिए आपको इन चीजों की तरफ देखना है, ना कि मायूसी एनर्जी में रहना है पाइल नंबर वन, ठीक है। क्योंकि september आपके लिए कहीं ना कहीं ना एक विश फुलफिलमेंट की भी एनर्जी मुझे दिख रही है इसकी विश फुलफिलमेंट हो जाएगी। जब ये सिचुएशंस आपकी तरफ आएंगे ना september में, तो कहीं ना कहीं आपकी ना बड़ी विश पूरी होती हुई मुझे दिख रही है। देखिए यहाँ पे मैजिशियन का भी कार्ड है एंड यहाँ पर दी स्टार का कार्ड है। ओके, दी स्टार ये कहीं ना कहीं बता रहा है कि ये विश कहीं ना कहीं आपके हायर सेल्फ की तरफ से है, यूनिवर्स की तरफ से है, कॉस्मिक एनर्जी की तरफ से है, जिसको आप शिद्दत से मांग रहे हो, जिसको आप ना बहुत टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे हो। ये कहीं ना कहीं फलश, फलश्रुत हो जाएंगे september month में। लेकिन यही, यही एक सिचुएशन है कि आपको ना अपने दिमाग को खाली रखना है। जो भी आपने चीजें ना खुद से अनुमान लगा के बैठे हो कि नहीं होगा, नहीं होने वाला है, ईश्वर तो सिर्फ कहते हैं, ये रीडिंग्स तो सिर्फ आते हैं, मेरे life में कुछ नहीं होता है, अगर आप सारी चीजें अपने दिमाग में भर के रखे हो ना, उसको निकाल दीजिएगा इस, ठीक है। आप कहीं ना कहीं काफी सारी चीजों से रिलीज भी हो जाओगे पाइल नंबर वन, राइट। तो काफी सारी चीजों से मुझे रिलीज होते हुए दिख रहे हो, या टेंशन हो सकता है, बर्डन हो सकता है, लॉस हो सकता है, ठीक है, बिट्रेयल हो सकता है। तो जो भी पास में अब तक आपका हो चुका है, किसी पर्सन ने किया है, किसी जॉब प्रोफेशन में हो सकता है, मनी के चलते हो सकता है कि आपका लॉस ही होता चला गया है, लेकिन आप, आप देखोगे कि आपके life में ना september month में काफी सारी चीजें आ रही है, ओपन अप हो रही है एंड एक फाउंडेशन क्रिएट होगा आपके life का, पाइल नंबर वन, राइट। तो यहाँ पर आपके लिए एडवाइस यही दिया जा रहा है कि आपके मन को शांत रखना है। september में जितना हो सके ना मेडिटेशन की तरफ ध्यान दीजिए, अपने स्पिरिचुअलिज्म की तरफ ध्यान दीजिए, ठीक है। एंड जैसे जैसे आप करने लगोगे ना, आप देखोगे कि आपको जो नहीं मानने वाले लोग हैं, जो आपको नहीं समझने वाले लोग हैं, जो आपको अप्रिशिएट नहीं करते हैं, वो भी आपकी तरफ अप्रिशिएट करने लगेंगे, वो भी आपको हाथ बढ़ाने लगेंगे september month में, ठीक है। september month में अप्रिशिएशन का भी मैसेज है, दैट मीन्स आपको अप्रिशिएशन भी मिलेगा, आपको नवाजा जाएगा, आपकी कदर करी जाएगी, आपको रिस्पेक्ट करा जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर कोई आपसे ऐसे जुड़ेंगे कि जो आपके लिए ना इमोशंस रहेंगे, जिसके माइंड में आपके लिए इमोशंस रहेंगे पाइल नंबर वन ठीक है? तो यहाँ पर september month में आपके लिए लकी डेट्स रहेंगे, मैं बता देती हूँ नाइनटीन डेट रहेगा, उन्नीस, पंद्रह चार तारीख, आठ तारीख, छः तारीख, दस तारीख एक तारीख भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, नौ तारीख है, पाँच तारीख है सोलह तारीख मुझे यहाँ पर दिख रहा है september month में, ठीक है? साथ ही साथ ना september में गाइस आपको अपनी हेल्थ की तरफ़ ध्यान देना है, ठीक है? जितना हो सके खुद की ग्रूमिंग करिए, जितना हो सके अपने आप को ढालने की कोशिश करिए, ठीक है? क्योंकि ना कुछ ऐसे भी सिचुएशंस आ सकते हैं पाइल नंबर वन कि जहाँ पर ना ओल्ड सिचुएशन या फिर ओल्ड चीज़ें आपके जीवन से चले जाए जो आपके बेहतर के लिए नहीं है, ठीक है? वो आपके जीवन से चले जाए। क्यों जाएँगे? क्योंकि आपके life में ना कुछ अच्छा आने के लिए, कुछ अच्छा परिवर्तन आने के लिए, कुछ अच्छा इंसान आने के लिए या फिर कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी या फिर कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी आने के लिए हो सकता है। कुछ व्यूअर्स के लिए मैसेज है कि आपके जीवन से ना कुछ चीज़ें चली जाए चली जाए, या फिर हो सकता है अगस्त में ही ये चीज़ें हो रही है कि आपकी life से कुछ चीज़ें फिसल रही है। तो फिसल रही है, क्यों फिसल रही है? क्योंकि september में september में कुछ नई चीज़ें आने के लिए, कुछ नया आगमन हो रहा है आपके life में। एंड दैट्स वाई जो ओल्ड क्लटर्स हैं वो आपके जीवन से चले जाएँगे, जो आपके लिए बेहतर के लिए नहीं है गाइज, राइट? तो आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है? तो ये चली जा रही है तो उसको जाने दो, रिलीज करिए जो आपके लिए बेहतर नहीं है। ये september में आपको करना है, september में आपको करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप रिलीज करते हो तभी आप देखो कि यूनिवर्स, कॉस्मिक एनर्जीज भी आपके लिए काम करने लगेंगे, सारा ब्रह्मांड भी आपके लिए काम करने लगेगा, आपके विश के लिए, आपके डिजायर के लिए, पाइल नंबर वन, ठीक है? तो कुछ चीज़ें आपको बहुत तकलीफ दे रही है, अगस्त तक हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपको तकलीफ दे रही है, या बर्डन हो सकता है, माइंड का प्रेशर हो सकता है, हेडेक हो सकता है, तो वो रिलीज करना है गाइज, पाइल नंबर वन, ठीक है? यहाँ पर ना कुछ व्यूअर्स के लिए ये भी मैसेज मिल रहा है मुझे, september में हो सकता है कि अगर आपकी हेल्थ डाउन हो जाए, कुछ मेंटल प्रॉब्लम हो, डिप्रेशन हो, या फिर कुछ कुछ हो सकता है हेल्थ इश्यूज, तो आपको डॉक्टरी जांच लेने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है? जितना हो सके पाइल नंबर वन अपने हेल्थ की तरफ ध्यान दीजिए। जैसे कि मैंने कहा था सेल्फ लव आपको september में करना है, क्योंकि जितना आप अपनी तरफ ध्यान दोगे ना, देखो देखोगे कि आसपास की एनर्जीज भी चेंज होने लगेंगी, ठीक है? एंड जो आपका क्राउन है, जो आपका ताज है, जो आपको मिलना है, वो आपको मिलकर ही रहेगा, राइट? तो आपका प्रोफेशन रहे, चाहे वो आपका बिजनेस रहे, चाहे वो लव प्रपोजल हो या बिजनेस प्रपोजल हो, राइट? तो ये चीज़ें आपकी तरफ आने के लिए आपको अपनी तरफ ध्यान देना है, अपने सेल्फ लव की तरफ ध्यान देना है, क्योंकि मैंने कहा था ये मंथ कहीं ना कहीं पैशन के लिए दिखाता है, फायरी एनर्जी को दर्शाता है, रूट चक्रा के लिए दर्शाता है, ठीक है? लेकिन इस मंथ में कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है पाइल नंबर वन कि आप ना किसी ना किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहोगे, तो आपको परेशानी नहीं लेना है, ठीक है। जो जा रहा है उसको जाने दो। तो नई चीज़ें आने के लिए आपको प्रिपेयर रहना है september month में या september month में गाइस, राइट। तो यहाँ पर आपको एंजल नंबर्स दिखने लगेंगे, मैं बता देती हूँ september में हो सकता है अभी भी आपको ये दिख रहा है। तो एंजल नंबर्स रहेंगे triple one, triple nine, double one, double one, सोलह सोलह एंजल नंबर दिखेंगे, ट्रिपल फाइव आपको दिखेगा, ट्रिपल फोर आपको दिखेगा, पंद्रह पंद्रह, उन्नीस उन्नीस ये एंजल नंबर दिखेंगे। कुछ वर्ड्स के लिए हो सकता है सत्रह सत्रह भी दिखे, राइट। ये हाँ, ट्रिपल एट भी आपको दिख सकता है गाइस, ठीक है। कुछ वर्ड्स के लिए हो सकता है ट्रिपल एट आपको दिखे, triple two, triple three, triple five भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है। ट्रिपल फाइव मैंने कहा है, triple two and triple three भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ से भी krishna से भी आपके लिए मैसेजेस लेते हैं। सी september month आपके लिए पॉजिटिव है, लेकिन ना कुछ चीज़ें आपके जीवन से फिसल जाएंगी जो आपके लिए बेहतर के लिए नहीं है गाइस। तो इसके लिए आपको रोते बैठना नहीं है, बिलखते बैठना नहीं है, आपके लिए पॉजिटिव ही रहेगा। जो चीज़ जा रही है वो आपके बेहतर के लिए जा रही है, अच्छे के लिए जा रही है, क्योंकि एक नया फाउंडेशन आपके लिए क्रिएट होगा। Pile one, okay, repetitive message हो रहे हैं, that means it's a underline for you guys. तो यहाँ से एंजल, सॉरी, यहाँ से krishna से मैसेजेस लेते हैं पाइल नंबर वन के लिए। You have here guys faultless, okay. तो कंप्लीटली यूनिवर्स पे सरेंडर करिए, ठीक है। जो भी आपकी ज़िंदगी में होगा या फिर जो भी अब तक हुआ है, आपको ना गिल्ट लगाकर नहीं बैठना कि यार मेरी क्या गलती थी कि मेरे life से फिसल रहा है। मैंने कहा था यहाँ पर गाइस, ओके, कि कुछ चीज़ें आपसे, आपसे फिसल रही है या फिर फिसल चुकी है या फिर आपने उसको बाय बाय कर दिया है। तो अगर आपने छोड़ दिया है, अगर कोई जा चुका है, कोई प्रोफेशन जा चुका है, इंसान जा चुका है, रिलेशनशिप जा चुका है या जा रहा है, जाने के कतार में है, तो इसके लिए आपको गिल्ट लेकर बै-, नहीं बैठना है कि मेरी क्या गलती थी या गलती है कि जिसकी वजह से ये सिचुएशन मेरे life से जा रहा है। ये जा रहा है अच्छे के लिए जा रहा है, पाइल नंबर वन, ठीक है, क्योंकि आपके life में कुछ और बेहतर आने के लिए दैट्स वाई ये जा रहा है। क्योंकि आपके life में जो भी हो रहा है ना, ये कहीं ना कहीं krishna गवाही देते हैं या फिर ना krishna विटनेस है आपके life के लिए, ईश्वर विटनेस है, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो गाइस, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी, फाइव ऑफ कप्स यही बता रहा है आपको कि पास की बातों को आपको दोहराना नहीं है, पास के किसी भी चीज़ को आपको दिल को लगाकर नहीं बैठना है, सो that ये आपको और ज़्यादा परेशान करे, ठीक है। तो अभी आपको यही कहा जा रहा है कि September month is very nice. September month में आपको बहुत ही रिलैक्स रहना है, शांत रहना है, एंड जहाँ पर आप अपने आप को हीलिंग देते हो, जहाँ पर आप अपने आप को प्यार देते हो, आप देखो कि सारी आसपास की चीज़ें आपके लिए बदलने लगेगी, पाइल नंबर वन, ठीक है। आप ना एक बर्डन से भी बाहर निकलोगे, जो कि मैंने कहा था। एंड जब आप बर्डन से बाहर निकलते हो तो जाहिर है कि सारे एनर्जीज भी आपके लिए काम करने लगते हैं, आपकी विश के लिए, आपके मैनिफेस्टेशंस के लिए, आपके प्रेयर के लिए, जो कि september month आपके लिए लेकर आया है पाइल नंबर वन।
ओके, तो यस पाइल वन ये थी आपके लिए september month की रीडिंग, september की रीडिंग क्या आपके लिए लेकर आया है। तो इसी के साथ मैं रीडिंग एंड करती हूँ एंड आई होप ये आपसे रेजोनेट जरूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all. Hi my pile two people, so अगर आपने ये वाले बर्थ डेट्स को चूज करा है गाइस, जो कि है एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस इक्कीस तेईस पच्चीस सत्ताईस उनतीस और इकतीस, और अगर आपने ये वाला पिक कार्ड पिक किया है जो कि है एल मोरिया अवेकनिंग प्रेजेंस, सो ये पाइल नंबर टू है and welcome on your reading. तो आज की जो रीडिंग रहेगी all about September month. September month आपके लिए क्या लेकर आया है वो हम यहाँ पर विस्तार से देखेंगे, साथ ही साथ आपकी एनर्जी भी मैं यहाँ पर बताऊंगी। पाइल नंबर टू, कहीं ना कहीं मैंने आपको बताया था, आ, मैंने आप, मैंने इंट्रोडक्शन में ही बताया था कि अ, september जो मंथ है ये मार्स एनर्जी को दिखाता है, नौ नंबर को दिखाता है, जो कि पैशन रहता है, लव रहता है, एडवेंचर रहता है, करियर गोल्स रहता है, ठीक है। Lot of fiery energy September month लेकर आता है गाइस, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर आपकी जो एनर्जी है ना पाइल नंबर टू, मुझे ऐसे फील हो रही है कि आप वाकई में चाहते हो कि आपकी जो life की जो गाड़ी है वो आगे बढ़े। काफ़ी सारे प्लान्स, प्लान्स आपके रहेंगे, काफ़ी सारे सपने आपके रह सकते हैं एंड ना लंबे समय से हो सकता है पाइल नंबर टू पीपल की आपकी life ना एक जगह पर आके रुक चुकी है या फिर ना आगे नहीं बढ़ रही है, ओके, थम चुकी है। किसी भी मामले में हो सकता है गाइस, करियर में हो सकता है, आपके जॉब में हो सकता है, प्रोफेशन में हो सकता है, लव में हो सकता है, बिजनेस में हो सकता है। आपसे जैसे रेजोनेट होता है गाइस वही लेना है, राइट। तो यहाँ पर पाइल नंबर टू पीपल आपकी life की जो गाड़ी है वो आगे बढ़े, आपके life में चेंजेस आए, परिवर्तन आए आए, यही आप विश करते हो पाइल नंबर टू, यही आप मांग रहे हो गाइस। एंड हो सकता है अगस्त तक आपकी life में ना जो परिवर्तन आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। यहाँ पर कुछ वर्ड्स की एनर्जी ऐसे भी हो सकती है कि आपका कुछ प्लान रहेगा ट्रैवल करने के लिए, ओके, वीज़ा का हो सकता है, अब्रॉड जाने का हो सकता है, डिफरेंट सिटी डिफरेंट स्टेट जाने का हो सकता है, आउट ऑफ कंट्री जाने का हो सकता है कि बदलाव ये हो या फिर ना ये चीज़ें आपके जीवन में आए, इसके लिए हो सकता है पाइल नंबर टू आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, प्रेयर्स कर रहे हो, ठीक है। ये कुछ वर्ड्स की एनर्जी है गाइस, राइट। तो यहाँ पर पाइल नंबर टू देखते हैं हम कि september month आपके लिए क्या लेकर आया है। मैं यहाँ पर रख देती हूँ, ओके। ये बर्थ डेट्स हैं एंड जिन्होंने कार्ड के हिसाब से रीडिंग को लिया है, पिक किया है, तो ये कार्ड मैं यहाँ पर रख देती हूँ पाइल नंबर टू, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पाइल नंबर टू के लिए september month आपके लिए क्या लेकर आया है पाइल नंबर टू।
Let's see guys, pile number two आपके life में ना आ, कुछ चीज़ें ना अचानक से बदलती है, पता नहीं क्यों, बट ये एनर्जी मुझे मिल रही है कि आ, सब कुछ अच्छा चलने लगता है, लेकिन धड़ाम से आपकी life ना एकदम से बदलने बदलने लगती है, फिर ना बदलाव ले ले लेती है, ठीक है। मतलब ना अगर पॉजिटिव होता है तो फिर निगेटिव निगेटिविटी की तरफ जाते हो, एंड निगेटिव होता है तो पॉजिटिव की तरफ जाते हो, ठीक है। इस तरीके से ना चेंजेस आपकी life में बार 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 होते हैं, रिपीट होता है। ऐसी मुझे एनर्जी पाइल नंबर टू की दिख रही है। लेकिन most of the pile number two के व्यूवर्स यही चाहते हैं कि आपकी जो life की गाड़ी वो आगे बढ़े, आपका जो रुका फेज है वो आगे बढ़े, राइट। तो चलिए देखते हैं। Okay, pile number two September month आपके लिए क्या लेकर आया है गाइस? september month आपके लिए क्या लेकर आया है पाइल नंबर टू के लिए? Let's see, pile number two के लिए september month आपके लिए क्या लेकर आया है। सो फर्स्ट एनर्जी आपके लिए निकलती है, you have your seven of wands. Okay, so Aries Leo Sagittarius आप रहोगे, टू ऑफ पेंटिकल्स टॉरस होगा कैप्रिकॉर्न आप रहोगे, अगेन टॉरस होगा कैप्रिकॉर्न, फोर ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पर। Pile number two, nine of swords, यहाँ पर कुछ व्यूअर्स पाइल वन से आए हुए या फिर पाइल टू से पाइल वन को आप गए हो, ठीक है। या nine of swords Gemini Libra Aquarius आप रहोगे, and you have your knight of swords, again Gemini Libra Aquarius, pile number two. Okay, pile number two यहाँ पर बॉटम भी चेकआउट करते हैं आपके लिए क्या निकला है। It's four of cups. Okay, तो कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो भी कुछ व्यूवर्स रहेंगे। ओके, तो यहाँ से भी कुछ मैसेजेस मैं लेती हूँ ओरेकल कार्ड से, एंड फिर मैं आपको बताती हूँ कि september month आपके लिए क्या लेकर आया है। Pile number two, pile number two के लिए september month क्या लेकर आया है। So you have here garden and the gate है, उसके बाद निकलता है एंजाइटी। हम्म, मैंने ये चीज़ भापी थी गाइस, शुरुआत में ही मैंने चीज़ भापी थी आपके लिए, एंड इसी के तहत ही मैंने कहा था कि आपकी life ना बार बार बदलती रहती है, चेंज होती रहती है, एंड इसी के तहत ना आप ना बार बार सोचते हो कि मेरे life में चीज़ें क्यों हो रही है, क्या वजह है कि बार बार मेरी life में चीज़ें आती रहती हैं। बॉटम में है इट्स हैप्पी फैमिली, ठीक है। फैमिली में भी हो सकता है, आपके जॉब प्रोफेशन में हो सकता है, बच्चों के चलते हो सकता है, खुशियों के चलते हो सकता है। जैसे आपसे रेजोनेट होता है गाइज वही लेना है। मैं सिर्फ आपको एनर्जीज नरेट कर रही हूँ, आपको अपने life से इसको रेजोनेट करके लेना है। Pile number one, pile number two people. Okay, पाइल नंबर टू यहाँ पर september month ना आपके लिए मेजर चीज़ें तो मुझे नहीं दिख रही हैं, ठीक है? माइनर चीज़ें ही है, लेकिन ना कहीं ना कहीं माइनर चीज़ें ही आपके जीवन को काफ़ी बदला, बदल कर रख देंगे, राइट? तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि अब तक हो सकता है पाइल नंबर टू पीपल, आप लोग ना अपने मनी के चलते काफ़ी झूल रहे हो, काफ़ी एक ना फिनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए काफ़ी आप मशक्कत कर रहे हो, इधर उधर भटक रहे हो, काफ़ी स्ट्रगल्स आप लोग कर रहे हो। एंड ना इसी के चलते मैंने कहा था गाइस कि आपकी life जो हो आगे बढ़े, आगे मोड़ ले, आपको आगे का रास्ता नजर आए, आपके मनी के चलते, फिनेंशियल सक्सेस के चलते। ये बहुत सारे लोगों की यहाँ पर क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके मनी के चलते, स्टक है आप, आपकी life यहाँ पर। Pile number two people, money के चलते ही आपकी life यहाँ पर स्टक है। एंड यही वजह है पाइल नंबर टू कि आप अपने life में ना बहुत ही दिक्कतें देख रहे हो, आपकी रातों की नींद भी उड़ चुकी है। पाइल नंबर टू बहुत ही कम व्यूवर्स रहेंगे पाइल टू के कि आप अपने लव रिलेशनशिप, मैरिज, फैमिली, बच्चे, इसके लिए आप लोग रीडिंग सुन रहे हो। मेजोरिटी पाइल नंबर टू के लोग जो है ये मनी फिनेंसेस के लिए स्ट्रगल्स देख रहे हैं, ठीक है। इसके लिए आपका ना मैं कहूँ ना पाइल नंबर टू कि आप लोग ना रातों को सो भी नहीं रहे हो, राइट। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो pile number two September month आपके लिए क्या लेकर आया है? पहली चीज़ मुझे दिख रही है गाइस, september month में आप जहाँ पर कोशिश कर रहे हो, जो स्ट्रगल्स कर रहे हो, उसका फल आपको मिलकर रहेगा september month में, ठीक है। आपका एक जगल फेज खत्म होगा। आप ना जो झूल रहे हो अपने मनी के चलते, अपने जॉब के चलते, बिजनेस, करियर या फिर रिलेशनशिप हो गया, मैरिज हो गया, जहाँ पर आप लोग झूल रहे हो, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं आपका खत्म होता मुझे दिख रहा है september month में, क्योंकि september month में ना आप काफ़ी सारी चीज़ें बटोरोगे या फिर ना चीज़ें यूनिवर्स आपके लिए ऐसे लेकर आएंगे कि जहाँ पर ना वो आपके लिए स्टेबल रहेंगी। पाइल नंबर टू जो अब तक आप लोग स्टेबिलिटी नहीं देख रहे थे, पाइल नंबर टू, ठीक है। मैंने कहा था आपकी life की जो गाड़ी है वो अभी september month में चल पड़ेगी, चल पड़ेगी, लेकिन धीरे धीरे रहेगा, इमीडिएटली नहीं रहेगा। पाइल नंबर टू धीरे धीरे रहेगा, लेकिन इसके लिए आपको अपने मेंटल स्ट्रेस से बाहर निकलना है पाइल टू, ठीक है, क्योंकि नाइन ऑफ सोर्ड्स के साथ साथ यहाँ पर नाइट ऑफ सोर्ड्स है, तो कहीं ना कहीं ना ये चीजें धीरे धीरे ही सही, लेकिन ये परेशान आपको कर देगी। या फिर हो सकता है कि आपका बिलीव नहीं रहे कि september month में ये आएगा या नहीं आएगा, मैं इतने सालों से देख रही हूँ, इतने मेहनत से देख रही हूँ, लेकिन ये रीडिंग वर्कआउट नहीं हो रही। वर्कआउट क्यों नहीं होते? बिकॉज आप लोग ना दिमागी तौर पर रेडी नहीं होते, मेंटली आप लोग रेडी नहीं होते हो गाइज। तो मेंटली आपको रेडी रहना है हर एक सिचुएशन के लिए, हर एक ना डिफिकल्टी के लिए, हर एक मोड़ के लिए आपको रेडी रहना है, चाहे वो बुरा फेज हो या अच्छा फेज हो। लेकिन यहाँ पर मुझे पॉजिटिव ही दिख रहा है, कहीं ना कहीं आपकी निगेटिविटी से आप बाहर निकलते हुए मुझे दिख रहे हो एंड आप खुद मुझे लड़ते हुए दिख रहे हो आपके सक्सेस के लिए, आपके विक्ट्री के लिए for the month of September, for the month of September, pile number two.
ठीक है, यहाँ पर आपके लिए आपके लिए काफ़ी सारी चीज़ें पैशन से आएँगी, पैशन भरी आएगी। ओके, आपका करियर हो सकता है, गोल हो सकता है, कुछ गोल आपका रहेगा, कुछ मैनिफेस्टेशंस आपके रहेंगे, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं मुझे september में आता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ अगर कहाँ पर आपके पैसे स्टक हैं पाइल नंबर टू, तो वो कहीं ना कहीं आपको मिलता हुआ मुझे दिख रहा है गाइस, ठीक है। इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हो september में तो ये आपके लिए लकी रहेगा। घर बुक करना चाहते हो या फिर आप ट्रैवल करना चाहते हो, मैंने कहा था गाइस यहाँ पर ट्रैवलिंग की एनर्जी मुझे पहले ही मिली थी, तो ट्रैवलिंग का मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि जहाँ पर आपका ये जगल है ना कि होगा या नहीं होगा, करना चाहिए नहीं करना चाहिए, टिकट्स बुक करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो ये भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है। टिकट्स बुक आपका हो सकता है september में, हो सकता है कि आपका वीज़ा यहाँ पर अप्रूव हो जाए, ठीक है। फिनेंशियल मुझे सक्सेस आता हुआ दिख रहा है, फिनेंशियल स्टेबिलिटी मुझे आती हुई दिख रही है। साथ ही साथ घर आप मुझे बुक करते हुए दिख रहे हो september month में, या फिर आपका जब प्रॉपर्टी रहेगा या फिर आप जो भी प्रॉपर्टी रिलेटेड कुछ कर रहे हो तो वो मुझे मसला यहाँ पर हल होता हुआ दिख रहा है september month में। तो september month आपके लिए लकी रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपको भी पॉजिटिवली लेना है गाइज, ठीक है। आपके मेंटल स्ट्रेस से आपको बाहर निकलना है, ठीक है। जो भी आपका एक दिमागी तौर पे रहेगा कि दिमाग में चीज़ें क्लटर रहेगी, ओके, दिमाग में रहेगा निगेटिविटी रहेगी कि यार नहीं होगा नहीं होगा, तो इससे आपको बाहर निकलना है, तभी जाके ये चीज़ें वर्कआउट होती है। ऐसे वर्कआउट नहीं होती है, tarot रीडिंग्स ऐसे काम नहीं करते हैं। tarot रीडिंग्स ऐसे ही काम करते हैं जब अपने आपकी जो एनर्जी पॉजिटिव रहती है, एंड दैट्स वाई यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी निकली है। तो नाइन ऑफ सोर्ड्स, अगर दिमाग में कुछ निगेटिव आता है तो उसको आपको तुरंत कट करना है, ठीक है। अगर कोई चीज़ आपको बहुत परेशान कर रही है तो उसको कट कर देना है, ठीक है। रातों को आपको सोचते नहीं बैठना है, ओवर थिंक नहीं करना है। तो ओवर थिंक से आपको रिलीज होना है, तभी जाके आप देखोगे कि आपके स्ट्रगल्स जो है वो रंग लाएगी september month में। पॉजिटिव है लेकिन आपको पॉजिटिवली लेना है, ठीक है। यस, जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन आपको नहीं लेना है september month में। मैंने कहा धीरे धीरे ही सही, लेकिन आपको september month में एक रास्ता मिल जाएगा, एक वे आउट मिल जाएगा, पाइल नंबर टू, ठीक है। यहाँ पर मैसेजेस के तौर पे निकला है the garden and the gate है, तो गार्डन एंड द गेट कहीं ना कहीं यही बता रहा है कि यूनिवर्स आपकी तरफ अपॉर्चुनिटीज या सिचुएशंस लेकर आएंगे, लेकिन इसके लिए आपको ना बहुत ही संयम से रहना है, इमीडिएटली उस पर जंप नहीं डालना है गाइस, ठीक है। बहुत ही सोच विचार करके डिसीजंस लेना है, ओके। दिमाग में प्रेशर लेकर, थॉट्स लेकर डिसीजंस को नहीं लेना है। जहां पर उससे बाहर निकलना है आप बाहर निकल सकते हो, या फिर जो आपके, जो आपसे दूर जा रहा है उसको दूर जाने दीजिए, ठीक है। वॉकिंग अवे है, मतलब जो आपके लिए बेहतर नहीं है, जो सिचुएशन आपको परेशान कर रहा है, जो पर्सन आपको परेशान कर रहा है, जो मैटर आपको परेशान कर रहा है, उससे बाहर निकलना है, ओके। दूसरा दूसरा जरिया देखिए, दूसरा मार्ग देखिए, ठीक है। बाहर निकलना है मतलब दूसरा जरिया आपको देखना है एंड दूसरा जरिया आपको मिलता ही मिलता है। जहाँ पर ये वॉकिंग अवे का कार्ड है, दैट मीन्स कहीं ना कहीं यह बता रहा है कि जो सिचुएशन आपको बहुत ही परेशान करके रखा हुआ है तो उससे बाहर निकलिए गाइस, ठीक है। क्योंकि यही चीज़ हो सकती है, सी आपके life में सब कुछ हो सकता है लेकिन कोई एक चीज़ है जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, ठीक है। तो परेशान कर रही है दैट मीन्स आपको उससे निकलना है, दूसरा वे आउट देखना है। पाइल टू, इससे आपको रास्ता भी मिल जाएगा, ठीक है, रास्ता मिल जाएगा, मंजिल मिल जाएगी, क्योंकि ये september month आपके लिए लेकर आया है गाइस, ठीक है। september month में कहीं ना कहीं आपके कुछ हेल्थ इश्यूज भी रहेंगे तो आपको डॉक्टरी जांच भी लेनी है, ठीक है। सिर्फ अनुमान नहीं लगाना कि मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, आपको डॉक्टरी जांच लेनी है। अगर आप कंसल्टेशन लेना चाहते हो तो कंसल्टेशन भी आप ले सकते हो गाइस, लेकिन ओवर थिंक करने से कोई मतलब नहीं बनेगा पाइल नंबर टू, ठीक है। सो आपको प्रोटेक्टेड रहना है, आपको अपने सेल्फ को, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बरकरार रखना है कि आप कर सकते हो, आप ना सब कुछ पा सकते हो, इस तरीके से आपको कॉन्फिडेंट रहना है पाइल नंबर टू पीपल, क्योंकि आपके स्ट्रगल्स को यहाँ पर नवाजा जाएगा। स्ट्रगल्स, स्ट्रगल से आप लोग बाहर निकलते हो मुझे दिख रहे हो, आप अपने एंजाइटी से बाहर निकलते हो मुझे दिख रहे हो, ठीक है। लेकिन इसके लिए आपको अंदर से खुश रहना है, अपने फैमिली को खुश रखना है, खुद को खुश रखना है, ठीक है। आपकी फैमिली को, फैमिली के कोई मैटर्स हो सकते हैं तो वो भी मुझे रिजॉल्व होता हुआ दिख रहा है, लेकिन आपको सही में डिसीजन लेना है, सही तौर पे डिसीजन लेना है गाइस। एंड जो यूनिवर्स आपके लिए अपॉर्चुनिटीज लेकर आएंगे ना september में, उसको ग्रैब भी करना है, क्योंकि यहाँ पर ना कुछ वर्ड्स हो सकते हैं गाइस कि आप ना अपने पास को लेकर बैठे हैं कि मैंने इतने साल वेस्ट किया, इतना, इतना मेरा लॉस हो चुका है, इतना सब कुछ हो चुका है। सी लॉस हो गया सो हो गया, लेकिन जो यूनिवर्स आपको दे रहे हैं ना एक हैप्पी खुशहाल फैमिली के लिए, आपके लिए कुछ दे रहे हैं ना, तो आपको स्वीकार भी करना है, ना कि आपको पास की तरफ देखना है पाइल नंबर टू, ठीक है। ये सिमिलर मुझे Pile 1 के ही कुछ मैसेजेस मिल रहे हैं गाइस, क्योंकि फोर ऑफ कप्स है यहाँ पर, पाइल नंबर वन के लिए फाइव ऑफ कप्स था, ठीक है। तो सिमिलर एनर्जी है, लेकिन ना यहाँ पर पाइल नंबर टू आपको ग्रैब करने के लिए कहा जा रहा है september month में, क्योंकि september month ना आप अपने एंजाइटी से बाहर निकलते हो मुझे दिख रहे हो गाइस, ठीक है। एंजाइटी रहेगी या फिर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन रहेगा, हेल्थ इश्यूज रहेंगे, मेंटल ट्रॉमा रहेगा, तो इसको आपको जांच पड़ताल करनी है, किसी अच्छे डॉक्टर से आपको जांच करवा लेनी है pile number two, so that अपने आपके life में ना आप अब सारी चीज़ों को बटोर लो Pile number two September month में, ठीक है। बच्चे का मसला है, बच्चे का इश्यू है, तो आपको डॉक्टरी जांच लेना है पाइल नंबर टू, ठीक है। सी माइनर चीज़ें हैं september month में, कहीं ना कहीं ना माइनर ही सही, लेकिन आपके जीवन को एक वैल्यू मिलेगी, आपके life को एक दिशा मिलेगी पाइल नंबर टू, ठीक है।
तो यहाँ से कुछ krishna से भी हम लोग मैसेजेस लेते हैं वो पाइल नंबर टू पीपल से krishna से भी मैसेजेस लेते हैं पाइल नंबर टू के लिए। यहाँ पर ना आपके लिए एंजल नंबर्स बता देती हूँ जो कि september month में, september में इंपॉर्टेंट रहेंगे। हो सकता है ये एंजल नंबर्स अभी आपको दिखते हैं। ओके, तो एंजल नंबर्स रहेंगे triple seven, triple two, triple four, triple nine, twelve twelve angel number आपको दिखेगा, ट्रिपल थ्री, अठारह अठारह, ट्रिपल नाइन मैंने कहा है ऑलरेडी, ट्रिपल सेवन, ट्रिपल टू रहेगा, ट्रिपल फोर भी आपको दिख सकता है, ठीक है, ट्रिपल एट भी आपको दिख सकता है गाइस, ठीक है। तो ये एंजल नंबर्स आपको दिखते रहेंगे या फिर दिखेंगे september month में, तो आपको समझ जाना है कि आपके लिए ना बहुत सारी चीज़ें यूनिवर्स लेकर आ रहे हैं september में, लेकिन आप ओपन माइंडेड रहना है गाइस। इन चीज़ों को स्वीकार करने के लिए, इन चीज़ों को एक्सेप्ट करने के लिए आपको ओपन माइंडेड रहने के लिए कहा जा रहा है। september month में हो सकता है कुछ व्यूअर्स का ट्रैवलिंग भी रहे, ओके, सेम सिटी हो सकता है, different location, different state, different country भी हो सकता है, जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा था। जो गाड़ी अब तक आपकी रुकी थी कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ेगी september month में, लेकिन इसके लिए आपको ओपन माइंडेड रहने के लिए कहा जा रहा है पाइल नंबर टू पीपल, ठीक है। फिनेंशियल प्रॉब्लम मुझे आपकी थोड़ी बहुत रिजॉल्व होते हुए दिख रही है, मेजर टर्म्स में तो नहीं है, लेकिन ना कुछ ना कुछ शुरुआत मुझे, चेंजेस मुझे आपके फिनेंशियल लक के तहत होता हुआ दिख रहा है for the month of September, pile number two, ठीक है। हेल्थ इश्यूज कुछ रहेंगे तो आपको डॉक्टरी जांच करनी है, जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा था, पाइल नंबर टू, ठीक है। एंड परेशान नहीं होना है पाइल नंबर टू, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये सारी चीज़ें september month के लिए रहेगी एंड यूनिवर्स की तरफ छोड़ना है कि मेरा यूनिवर्स देख लेगा, मेरा ईश्वर देख लेगा, ठीक है। यस, तो यहाँ से krishna आपको क्या कहना चाहते हैं पाइल नंबर टू के लिए, you have your welfare work, okay. जितना हो सके पाइल नंबर टू आपको अपने आप को खुश रखना है, आपके आसपास के लोगों को खुश रखना है, ठीक है। जितना हो सके आप ना वेलफेयर वर्क करिए september month में, क्योंकि september month ना ये नाइन को दर्शाता है, जैसे कि मैंने कहा मार्स को दर्शाता है। तो जितना हो सके ना आप मंदिर में दान कर सकते हो, खाना बांट सकते हो, ठीक है, जानवरों को खाना खिला सकते हो, कुत्तों को खाना खिला सकते हो, बिल्लियों को दूध पिला सकते हो। जितना हो सके ना आप वेलफेयर वर्क करिए, सर्विस करिए कि जो जो आपके life के कार्मिक साइकिल्स है ना उससे कहीं ना कहीं आपको बाहर निकालेगा। तो इस september month के लिए आपको कहा जा रहा है कि मंदिर मस्जिद में जाके आपको सेवा करनी है, वहाँ पर खाना खिलाना है, गरीबों को खाना खिला सकते हो या फिर जानवरों को आप खाना खिला सकते हो, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको कहा है। एंड इसी के चलते आप देखोगे कि आपके life की जो भी परेशानियां हैं, जो भी एनजाइटी है, जो अब तक आपके जहन में आपको कुरेद रहा था, कहीं ना कहीं आप उससे बाहर निकलते जाओगे। यानी september month कहीं ना कहीं आपके लिए लकी साबित रहेगा कि जहाँ अगर आप कोई वेलफेयर वर्क करते हो इस september में, तो आप देखो कि आपके life के सारे जो दरवाजे वो ओपन होने लगेंगे एंड आपकी life की गाड़ी वो आगे बढ़ने लगेगी एंड रफ्तार से बढ़ेगी। पाइल नंबर टू, या जाते जाते ना गाइस मुझे एक और चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि september month में ना आपके लिए लकी डेट्स रहेंगे, ठीक है। लकी डेट्स क्या रहेंगे मैं बता देती हूँ। सात तारीख आपके लिए लकी रहेगा, दो तारीख, चार तारीख, नौ तारीख, बारह तारीख हो सकता है, तीस तारीख है, सत्ताईस तारीख है, अठारह तारीख है, नौ तारीख है, एक तारीख, आठ तारीख, दो, सात, तीन, चार, सोलह, चौबीस तारीख, ग्यारह तारीख, एक, एक, एक सॉरी मैंने बताया है, ठीक है, आ, या ये तारीख आपके लिए लकी रहेंगे september month के लिए, ठीक है, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट साबित रहेंगे september month के लिए। हो सकता है इंपॉर्टेंट कुछ आ, रहेगा september month के लिए, तो ये september के लिए आपके लिए खास डेट्स रहेंगे, खास तारीख रहेंगे पाइल नंबर टू, राइट। तो ये थी पाइल नंबर टू आपके लिए reading and I hope guys कि आपसे रेजोनेट ज़रूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.